जीओ थर्मल अनेर्जी देखो जीओ थर्मल अनेर्जी क्या होती है अर्थ का जो सर्फिस है उससे जब हम उपर की तरब जाता है एक्मोस्पेर में तो पर वन सिक्सटीफाइब में एक्माब पर भी यहां हर सिक्सटीफाइब कि वर्ण डिख्रीचर बढ़ता है इस अर्थ के जब नीचे की तरफ जाते है तो टंस इंक्रीज होता है और जबाएं से उपार की तरफ आते हैं तो टैम grassers tickets होता है यह नीचे की तरफ weं लिए जोगा और उपार की तरफ vithree jmi अब कई बाएं कि पार क्या होता है यकां नीदीप सब्सक्राइऽ जिनको spring केते हैं है वो उस heat की वज़े से geothermal energy की वज़े से उनसे गरम पानी निकलता है, यह होट वाटर मार की तरफ निकलता है जिनको क्या कहा जाता है होट springs क्या कहा जाता है, होट springs अब यह होट springs कही जगे मिलते हैं अपने वो locally available होते हैं जिसे अपने पास में भी जगए है गरेश्वर वहाँ पर ऐसा ही होट springs है जिससे गरम पानी निकलता है और उसको यूज़ वहाँ के लोग पीने में और bathing में गएरा इन सब परपस में यूज़ करते हैं तो एंसें टाइं से ही हम इन होट springs का cooking बाथिंग ये एक नया फिनोमना है ये एक नया मेथड है जिनमें क्या किया जाता है जियो थर्म अलेर्जी को यूज़ करके electricity generate की जाती है जैसे वालोग कि यहाँ से आर्थ के अंधर कोई natural source है इस से उपर की तरफ ये spring पाने निकल रहा है तो वहाँ पर क्या किया जाएगा इस spring water की जो steam होगी उस steam बनेगी उस steam को use किसमें कर लिया जाएगा उसके energy को जो turbines होते हैं और turbines को गुमाने में use कर लिया जाएगा या तो ऐसे या फिर उसके पास नहीं well या tube well खोद गये और उसके पानिका जो heat होगी उस heat को यहाँ जो turbines है उस turbines को गुमाने में use करेंगे और उसके बाद में आगे generator होगा उस generator क्या करेगा उस turbine को बूर में से जो energy बनेगी उस energy को किसमें change कर देगा electricity में change कर देगा अब देखो वर्ल में सबसे ज़्यादा geothermal energy का production किस country में होता है सबसे ज़्यादा होता है USA USA is the largest producer of geothermal energy इसके बाद में New Zealand Australia में है Iceland Europe में इसके अलावा Philippines नौर्थ अमेरिका का सेंटल पाद है नहीं सेंटल अमेरिका यह सब कंट्रिया है जो geothermal energy के production में आगे है इसके अलावा अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में देखो दो जगह geothermal energy से production होता है तो देखो मनी करण यह कहा है हिमाचल प्रदेश में दूसरा है पूगा वैली यह कहा है लदाखन लदाख की पूगा वैली और हिमाचल प्रदेश में मनी करण यह दो प्लेस हैं जहां पर geothermal energy को यूज करके वाप पर electricity का generation की अजबता है अब देखो next है टाइडल energy टाइडल energy में क्या होता है देखो जैसे ही सी पार्ट सी पार्ट में क्या होता है टाइडस आते हैं टाइडस मतलब जवार जब टाइडस आते हैं तो क्या होता है सी का पानी आगे की तरफ कोस से आगे की तरफ उपर चड़ता है तो कोस से जब आगए की तरफ चड़ेगा तो क्या करता है उसके सामने कुछ इस तरीके से की इस तरीके से उसके सामने वॉल्ज मना लाली जाएगी तो इसे वॉल्ज छोड़ंगे मारें इकमें वहाए हए हमारे इन ओर से पानी निकलता हुए इंदर कर देगे बंद करेंगे बंद करने के बाद में जब टाइट्स वापस यासी कर पा करने के बाद अंदर किया होता है इस तरह को अå यह लंबी भी होती है इंपर यूंग लगी होती है या फिर ऐसे फेंज जैसे ब्लेड भी होती है बड़ी इस तागे टरबाइन लगे लगते हैं आप जैसे ही यह सी का पानी पीछे जाएगा तो इदर बर एवे पानी को क्या करेंगे पर इन फॉल की तरब से रिलीज करेंग आप देखो कहां कहां है वर्ड के अंदर देखो सबसे जादा यूज करता है रश्या इसके अलावा फ्रांस और इंडिया में कहां पर लगी इस तरह की मिल्स कच्छ में कच्छ का है गुजरात में कभी आपने देखा हो तो साउथ की तरब से इंडिया कुछ इस तरीके से है तो यह वाला जो इरिया है यहां पर इस तरह की टाइड मिल्स लगी रही है आप देखो लास्ट अपना टॉपिक बसता है बायो गैस देखो बायो गैस में क्या किया आता है जो बायो डिग्रेडेबल वेस्ट होती है इसके इंदर एनिमल्स की वेस्ट आजाएगी एग्रिकल्चर वेस्ट आजाएगी डमस्टिक वेस्ट आजाएगे अपने गर उसे तो वेस्ट का चरा निकलता है डमस्टिक वेस्ट में क्या आता है वेजिटेवल्स फ्रूट्स के पील्स चिल्के इस तरह के आप देखो इसलिए क्या होता है इस तरीके से एक अंडरग्राउंड गैस टेंक बनाए जबता है उस टेंके इधर की तरफ एक तरफ होता है इसको कहते हैं सलरी यहीं इधर से आप डालोगे इसमें जो भी वेस्ट आप इधर से डालोगे और वो इधर इस टेंक में जमाउता रहा दूसरी तरफ से एक होगा इस तरीकी की स्ट्रेक्चर जिसमें क्या होगा गालेगो वो कुस दिन इसमें डीकंपोज होगी बेक्टीरिया लगरण च्वोड़ देगे इसमें जिनकों आठ रोम्स वगरा कहते हैं इस तरह के बैक्टीरिया इसमें च्वोड़ देगे वो क्या करेंगे उन बायोडिग्रेटिवल जो वेस्ट उसको डीकंपोस कराएंगे यानि जलाने के लिए भी यूज कर सकते हैं, चलाने की काम ना की सत्थी एक बंद उस में गटिए बाधर धांबार 蛋ाइम के बाद यथी वेस्ट को बाहर निकाल नेंगे तो जिससे क्या होगा आपको chemical fertilizer लेन डालने की ज़दत नहीं पड़ी जिससे क्या होगा जो chemical fertilizer use करने से soil fertility दिन बर दिन कम होती जाती है वह soil fertility वैसे की वैसे बनी नहीं है आप देखो इंडिया जो है कैसी country है agriculture dominated country है agriculture के उपर depend या की most of population approximately 50% population इंडिया की किसे अपर depend है agriculture occupation है बतलब जो farmers agriculture करते हैं वो साथ में animals boundary भी करते हैं तो इंडिया में इतनी बड़ी opportunity है biogas के production की कि लगबग हर गर में हर farmer के गर में animals होते हैं इसलिव अपने domestic level पर biogas का production कर सकता है इससे फायदा क्या होगा फायदा यह होगा जो natural gas के अपर depend है जो non-renewable है expensive है इसके कोई पैसे नहीं लगए इसकी सिर्फ installing cost है उसके बाद में इसको maintain करने की कोई cost नहीं आपको काफी पैसा जो मेंडिया और बच जाता है आपको एक best quality की organic मेंडिया निल जाती है इसके लाए आपका जो daily fuel needs है वो पूरा जाती है और उसके लाए जो घर किसे जो waste निकलता है उसको dump करने का जो problem है वो भी दूर जाती है इंडिया में इसके portion है जाता है इसको आपको रूरल लेवल तर गौर्मेंट भी क्या करिए प्रमोट करिए ऐसके पार्टिवर बड़े-बड़े plants नहीं है वी गौर्मेंट बड़े लेवल पर भी वाया ग्यास प्रोडूस करके फिर सप्लाइ करिए इसका दमस्टिक लेवल पर ही production possible है तो आज का मारा topic non renewable energy resources यह आप एक तम बड़ा